हेलो फ्रेंड, गले का डिजाइन बनाने के लिए हमने एक लंबा सा चौड़ा सा बाकरम लिया है। बाकरम की लंबाई हमने 12 इंच और इसकी चौड़ाई हमने साढ़े आठ इंच ली है। अब हम इसे ऐसे फोल्ड करके यहाँ से हम चार इंच में केवल फ्रेंड दो पॉइंट कम होना चाहिए, उतना हमें चौड़ाई नापनी है। तो ये देखिए चार इंच में हमने केवल दो पॉइंट चौड़ाई कम लिया है। अब गले की लंबाई नाप लेंगे तो गले की लंबाई हमने सात इंच ली है। अब स्केल की सहायता से हम इसे ऐसे लाइन अप करेंगे। अब हमें इस साइड से लाइन अप कर लेना है। दोनों साइड से ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हमें कोने की साइड में यहाँ से ऐसे हमें डेढ़ इंच की लंबाई पे टिक लगाना है तिरछी में। अब हमें ऐसे गोल शेप में इसे लाइन अप करना है। ये देखिए ऐसे हम लाइन अप करेंगे। गोल शेप में लाइन अप करने के बाद अब हमें यहाँ से एक एक इंच की ऐसे चौड़ाई नापनी है। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें एक एक इंच की ऐसे चौड़ाई नाप कर इसे अच्छे से लाइन अप करके अब हमें इसकी कटिंग करनी है। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए गले की डिज़ाइन की कटिंग हमने कर ली है। गले की डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद अब हम इसे इस्त्री की सहायता से कपड़े पे ऐसे चिपका देंगे और कपड़े को किनारे की साइड से ऐसे फोल्ड करके बाकरम के ऊपर लगाएंगे। जिस शेप में हमारा बाकरम है बिल्कुल उसी शेप में हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और गले की डिज़ाइन को अब हमें सूट के कपड़े में लगाना है। तो फ्रेंड ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े को ओपन करते हुए गले की डिज़ाइन को हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और इसके बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हमें धागे को कट कर लेना है। धागे को कट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चलानी है। ये देखिए सिलाई की स्टार्टिंग हम यहाँ से करेंगे। तो जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला देना है। अब हमें यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। तो डिज़ाइन में से यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करेंगे। ये देखिए ऐसे हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। सिलाई के बगल में हमें ऐसे कटिंग करनी है, सिलाई के ऊपर नहीं। अब किनारे की साइड से हल्का हल्का कपड़े को हम ऐसे कट कर लेंगे। सिलाई को कट नहीं करना है, केवल हल्का सा कपड़े को आपको कट करना है। अब हम इसे सीधा करेंगे तो हमें ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए इसे अच्छे से हम ऐसे फोल्ड करेंगे और इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमें इसे इस्त्री कर लेना है, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। आगे की साइड में हमारे डिज़ाइन का परफेक्ट फिनिशिंग है। ये देखिए हमारे आगे का साइड का डिज़ाइन।
इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसमें डिज़ाइन बनाने के लिए एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और कपड़े की चौड़ाई आपको ढाई इंच लेना है। इसमें डिज़ाइन बनाने के लिए हमें ऐसे गोल शेप वाले सितारा वाला स्टोन ले लेना है। ऐसे स्टोन आपके नज़दीकी सिंगार की दुकानों पे इजीली मिल जाएंगी। इसे कपड़े में ऐसे फोल्ड करके कपड़े को हमें धागे की मदद से ऐसे लॉक कर देना है। धागे को हमें कपड़े पे ऐसे लपेटना है जिससे हमारा कपड़ा आसानी से लॉक हो जाएगा धागे की मदद से। अब हम कपड़े के दूसरे साइड में भी धागे की मदद से ऐसे इसे लॉक कर लेंगे। अब दूसरे स्टोन को हमें कपड़े में ऐसे डालना है और कपड़े को टाइटली खींचते हुए ऐसे हमें दूसरे साइड में अच्छे से कपड़े को लॉक कर लेना है। एक के बाद एक हमें कपड़े में स्टोन को ऐसे डालते हुए धागे की मदद से इसे अच्छे से लॉक कर लेना है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी स्टोन को कपड़े में फोल्ड करने के बाद धागे की मदद से ऐसे लॉक कर लेना है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। ऐसी हमें एक लंबी सी लाइन तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए, हमने एक लंबी सी लाइन ऐसी तैयार कर ली है। इसे सुई धागा की मदद से हमें गले की डिज़ाइन में ऐसे ज्वाइंट करना है। ये देखिए, गले की डिज़ाइन में हम इसे ऐसे लगाएंगे और ऐसे हमें ज्वाइंट कर लेना है इसे। बीच बीच में हमें सुई धागा की मदद से इसे अच्छे से गले की डिज़ाइन में ज्वाइंट करना है। बिल्कुल इसी तरीके से हम इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमारे डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आ रही है। हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है सेम स्टेप को फॉलो करते हुए। अब हमें इस डिज़ाइन में मोती लगाना है। तो फ्रेंड, हमने हाफ गोल शेप में मोती लिया है। मोती का कलर आप अपने पसंद का लगा सकते हैं। सुई धागा के मदद से हमें यहाँ पर ऐसे सारे मोती को लगा देना है। तो ये देखिए, हमने डिज़ाइन पे सारे मोती को लगा दिया है। तो फ्रेंड, आपको हमारी ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.